सब्सक्राइब करें ट्रावेलिंग डॉक्टर चेनल को और बेल आइकन का बटन भी जरूर दबाएं नमस्कार, हेलो, सलाम और सस्त्रियकाल दोस्तो मैं हूँ ट्रावेलिंग डॉक्टर तो आज हम है स्पवित्र नगरी सोमनाथ में सोमनाथ में सोमनाथ जी के दर्सन करने के बाद एक और दूसरी पवित्र जगा है जो की खाली पांच किलोमीटर दूर है सोमनाथ मंदीर से और इस जगा का नाम है बालकातीत तो मैंने ये सोमनाथ मंदीर से ये ओटो कर ली है और हम जा रहे हैं बालकातीत आप अगर शेरिंग में आटो करेंगे तो आपको 10 से 15 रुपीस पर परसन में ये आपको बालका तीर छोड़ देंगे तो दोस्तों हम आगए है सोमनाथ के दूसरे टूरी स्पॉर्ट ये है बालका तीर इस खलका काफी मोहत्व है इत्यास में तो चलिए अंदर जाते हैं पीछे है भालका तीर का खुब सूरत मंदिर बहुत भी बढ़िया मंदिर है ये अंदर मैं आपको जाके दिखाता हूँ तो दोस्तों इस स्वंदिरी कहान यसी है के महाभारत काल के दोरान भगवान स्री कृष्णा जी यादा हो के अंदरूनी कलवा की वज़े से परेसान हो गए थे तो उस परेसानी की वज़े से वो पीपल के पेड़ के नीचे योग मुद्रा में बैठे हुए थे बाहिना पैर दाहिने पैर के उपर चड़ा के बैठे हुए थे तो उस समय एक सिकारी को ऐसा लगा कि जो भगवान स्री कृष्णा जी का पैर है वो एक मुरिक का मुँ है तो उसने तीर मारा तो वो तीर लगा बाहिने पैर में भगवान स्री कृष्णा जी के लेकिन जब वो नस्दीक आया उसने देखा कि यह तो भगवान स्री कृष्ण है तो वो गब्रा गया तो भगवान स्री कृष्ण जी ने सीकारी को माप कर दिया और पूस्वी पर अपनी लिलाय समाप करते हुए निजदां परस्थान कर लिया यहां सिकारी ने भगवान स्री कृष्णा जी को भल याने के बान मारा था इसलिए इस थान को भल का तीर्थ केते हैं इस वज़े से यह मंदिर का काफी महत्व है यहां पे आपको वो पीपल का पेड़ भी आज की तारिक में भी दिख जाएगा मंदिर में और जो मुद्रा में भगवान स्री कृष्णा जी को तीर लगा था उस मुद्रा में भगवान स्री कृष्णा जी की मूर्ती भी देखने को मिलेगी आपको और पार्धी जो सिकारी था जर वो भी आपको देखने को मिलेगा यहां पे तो आए दोस्तों भी पीछे की तरफ चलते हैं यह मंदिर का पीछे का भाग है यहाँ पे यह खूंड है तो दोस्तों जब भी आख कोमना थाए तो यह भालका तिक जरू आई है इतमीश मत खरी है यहाँ पर बहुत ही बढ़िया मंदिर है यह और आपको यहाँ आखे कापी अच्छा लगेगा तो चलिए भी जाते हैं दूसरी जगा पर बाजू में स्री प्रजाबती ब्रह्मा कुमारी का भी दर्सनियस थल है यहाँ पर भी आपको जाना तो जा सकते हैं उन्दर तो दोस्तो आसा करता हूँ कि यह बालका तिसका वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ सेर कर दीजिए अगर चैनल पर पहली बार आए तो जरूर सब्स्राइब करके जाएए क्योंकि मैं ऐसे वीडियो पोस्त करता रहता हूँ अगर आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फोलो कर सकते हैं तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई थेंक यू तो गुमते रहिए और खाते रहिए